आज हम देखेंगे कि केमिस्ट्री में गैसलाज क्या होते हैं और कितने हमारे पास गैसलाज मुझूद हैं तो मैं आपको बताता चलूं कि हमारे पास टोटल तीन गैसलाज हैं जिन्में सबसे पहले बॉयर्इस ला है देन अब गैसलाज होते हैं तो अब आपको पता है के एक temperature और pressure ये दो terms ये दोनों की दोनों किसके उपर किसके साथ related है volume के साथ sir आपके कहने का मतलब मतलब ये है कि अगर हम temperature को change करें externally या pressure को change करें आपको पता है यह दोनों externally ही apply होती है जब हम temperature को change करें या फिर pressure को change करें तो उसका volume भी effect होगा तो अब इसकी definition की तरफ चलते हैं इसी बात में से कि जब जो temperature या pressure इन दोनों का volume के साथ जो relationship जो large explain करते हैं उनको हम gas large का नाम देते हैं इसके बात अब हम चलते हैं boil's law की तरफ के boil's law क्या होता है boil's law क्या होता है तो boil's law was presented by a scientist boil उसका क्या कहना था उसने कहा कि pressure of a gas is inversely proportional to volume अब इसके definition की तरफ चलते हैं तो इसमें जो आपको terms नजर आ रही है एक है pressure और दूसरी है volume और इन दोनों का relation के हापस में इस आर inversely proportional to each other अब इस definition को समझने के लिए इस diagram की तरफ देखेगा यहाँ पर जो हम force apply करेंग externally इसको हम pressure का नाम देंगे और इन gas molecules ने जितना area कवर किया हुआ है इसको हम volume का नाम देंगे अब इसकी definition का मतलब क्या है pressure is inversely proportional to volume यानि जितना pressure increase होगा volume उतना ही increase होता चला जाएगा मजीद हम experimental verification में देखेंगे लेकिन अभी तक मैं फिर भी बताता चलो कि यह देखी यहाँ पर pressure कम था तो volume क्या था ज्यादा pressure बढ़ा दिया volume कम होगा और जूही pressure मजीद बढ़ा तो volume मजीद कम हो गया तो यह बास थाबित हुई कि pressure is inversely proportional to volume लेकिन यह definition यहाँ तक महदूद नहीं है यहाँ पर हमारे पास दो terms मजीद आगे मौजूद है that is conditions सर्वो condition कौन कौन सी है उनमें सबसे पहली condition that is constant temperature यानि यह वाली जो pressure के दर्मयान और volume के दर्मयान जो relation है इसमें temperature का constant होना ज़रूरी है अगर आप इस बात का भी सुबूत देखें तो यह देखेंगा 3 vessels है इन तिनों के नीचे मैंने temperature को 25 degree centigrade ही लिखा है कहीं पर मैंने temperature में variation नहीं की तो इसके बाद जो दूसरी term है that is number of moles यानि number of moles का क्या मतलब है कि gas की मिकदार जितनी gas की मिकदार हमने पहले ली थी जितने उसमें number of molecules पहले थे अब भी उसमें number of moles उतने ही है और उसके बाद भी number of moles उतने ही है तो number of moles और temperature यह दोनों की दोनों हमारे पास constant होना ज़रूरी है दो terms मैं इसी तरह आपको बताता चलूँ एक constants होती है इन gas last में और एक होती है variables तो जो चीज़ें जो terms change हो रही होंगी जैसा के pressure है और volume है यह दोनों को हम change कर रहे हैं इनको हम variables का नाम देते हैं और जो terms change नहीं हो रही these are temperature and number of moles these are constants दन है चले जी अब next हम इसके mathematical expression की दरफ चलते हैं तो mathematical expression इसके definition से निकालते हैं that is pressure is inversely proportional to volume that is P is represented pressure pressure is inversely proportional to volume what does it mean if volume is increased अगर हम volume को क्या करें increase करें तो pressure क्या होजाएगा decrease and that is inversely proportional और अगर मैं इस यह proportionality के sign को खतम करूंगा तो यहाँ पर मुझे equality का sign लगाना पड़ेगा और उसके साथ यहाँ पर K को भी put करना पड़ेगा and K is a constant of proportionality तो इसके बाद जो next value मेरे पास है कि P is equals to KV और अगर मैं K की value निकालना चाहूं तो यह V यहाँ पर divide हो रहा है और वहाँ पर multiply करके हमारे पास यह final formula आ जाएगा उसके बाद यह हमारे पास एक final formula इसको भी मजीर discuss करते चलते हैं that is the constant of proportionality is equals to the product of pressure and volume यानि अगर इस इस equation के according अगर volume increase होगा तो जितना volume increase होगा उतना ही pressure क्या होगा decrease होगा सर ऐसा क्यों होगा क्योंकि k constant है और k ने change नहीं होना तो इस k को constant रखने के लिए यह ज़रूरी है कि जितना volume increase करेगा pressure भी उतना ही decrease होगा उसके बाद अगर मेरे पास दो conditions हो यानि एक पहले मेरे पास एक conditions फिर दूसरी conditions तीसरी conditions यह में अगर variations लेकर सिर्फ दो conditions को जिकर करूँ तो इन में pressure का और volume का at first condition इन दोनों का जो product होगा वो equal होगा pressure और volume का product पर pressure और volume के product के किस condition पर second condition पर तो जो next मेरे पास equation हागी that is P1 V1 is equal to P2 V2 these are initial conditions and these are final conditions clear आजी चले अब next हम इसकी experimental verification की तरफ चलते हैं के sir यह boils ने यह जो boils लापेश किया यह हम ऐसे तो नहीं मानेंगे जाहरी से बात ही इसके पिछे उसने काफी दाशबूत भी दिये होगे दलीलें भी दिये होगी तो उन मेंसे जो उसने experimentally हमें जो prove करके दिखाया verify करके दिखाया उसके उसकी तरफ हम चलते हैं कि उसने क्या किया उसने क्या किया सबसे पहले 3 containers लिए जिनके उपर different pressures apply किये हुए है और इन तीनों ने मुख्तलिफ volume भी occupy किया हुआ है सबसे पहला container इसके उपर हमने 2 ATM pressure apply किया हुआ है और इसका जो volume है that it occupied is 1 decimeter cube and the temperature is 25 degree centigrade temperature 25 degree centigrade है pressure 2 ATM है और volume 1 decimeter cube है अब जू ही हम pressure को increase करके double कर देंगे यानि 4 ATM पर ले आएंगे तो according to definition the volume will be halved मैं आपको यहाँ पर बताया जितना pressure increase करेंगे volume उतना ही क्या होगा half हो जाएगा यानि decrease हो जाएगा अब यहाँ पर pressure को double किया 2 से 4 कर दिया तो volume भी क्या हो जाएगा half decimeter cube हो जाएगा इसी तरह से temperature फिर भी constant है next vessel में हमने क्या किया जो pressure है उसको 6 ATM कर दिया यानि मजीद increase कर दिया और जो volume है वो भी मजीद 1 over 3 decimeter cube हो गया अब यहां से इस experimental verification पूरी देखने के बाद हमें एक term तो clear हुई के वाकी सर जूँ जूँ pressure increase करता चला गया volume भी decrease करता चला गया तो यह एक हमारे पास दलील है के जिससे हमें यह बाद जाहिर हो रही है के boils law is correct अब एक और चीज को हम देखते हैं जो हमें यह साबित करके दिखाएगी के वाकी boils law correct है वो किस तरह से आप इस equation को follow करते हैं यह equation को किस तरह से होगा again वो containers को देखेगा जो सबसे पहला container है उसमें pressure कितना है 2 ATM और volume कितना है 1 decimeter cube and that is equals to P1 V1 that is equals to K तो जब हम इन दोनों को multiply करके 2 multiply 1 that is equals to 2 and decimeter cube is the unit of volume and ATM is the unit of pressure इसी तरह से जब हम next करते हैं next condition की तरफ चलेंगे तो K is equals to P2 V2 और जो second pressure था that is 4 ATM and the second volume was half decimeter cube तो हम इसको solve करेंगे 2 divided by 4 divided by 2 that is equals to 2 decimeter cube ATM तो देखें यहाँ पर भी 2 था है यहाँ पर भी 2 था लेकिन मजीद आगे चलते हैं K is equals to P3 V3 that is third vessel यहाँ पर क्या हुआ है हमने pressure को increase करके का कर दिया 6 ATM कर दिया और volume को volume automatically decrease हुआ और वो कितना हो गया 1 over 3 decimeter cube जब हम इसको solve करेंगे तो 6 divided by 3 that is equals to 2 decimeter cube अब देखेंगा जब हम इन 3 equations को solve कर रहे हैं तो हमारे पास answer क्या आ रहा है मारे पास answer एक ही आ रहा है that is 2 decimeter cube 2 decimeter cube 2 decimeter cube अब इस सारे की conclusion क्या होगी कि जो boils law है that is verified तो boils law ने भी यही कहा था के चाहे जितने भी conditions हों उन सब के अंदर जो pressure का pressure का और volume का जो product है वो सारा का सारा क्या रहता है constant ही रहता है Clara जी चले अब next हम graphical explanation इसी ब्वाइस law की graphical explanation की तरफ चलते हैं के ब्वाइस law को graph के जरीए से किस तरहा से represent किया देगा उसके लिए हम देखते हैं सबसे पहला graph जिसमें आपको pressure जो है वो x-axis पर दिखाई दे रहा है और जो volume है वो y-axis पर दिखाई दे रहा है जब हम इन दोनों के दिरम्यान graph को plot करेंगे तो चुँके pressure increase कर रहा है और volume क्या कर रहा है decrease कर रहा है तो volume की value यानि volume की curve क्या होगी नीचे को आएगी और नीचे को आने का मतलब क्या था decreasing curve और जो pressure है चुँके ये increase कर रहा है तो ये further आगे की तरफ move करेगी जो ये बाज जाहिर कर रहा है का pressure क्या कर रहा है increase कर रहा है और इसी तरह से ये वाली जो curve हमने draw की that is T1 यानि ये low temperature पर हमने draw की है ये हमने low temperature पर draw की है इसको एक और condition से जाहिर कर देते है कि ये जो T2 है that is greater than T1 कि जो T1 है वो कम है और जो T2 है वो ज्यादा है अब जब हम T2 की बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो curve है ये इस pressure और volume दोनों के दोनों axis से away चरी जाती है और that is T2 और यहाँ पर आप पुछेंगे के sir ये दोनों की जब हम temperature increase करके curve निकालते हैं तो ये away from both axis क्यों जाती है तो उसकी reason बड़ी simple है कि जब हम first करें यहाँ पर 25 की जगापर 50 degree centigrade लेंगे तो जब temperature increase होगा तो यहाँ पर volume क्या कर जाएगा increase कर जाएगा यहाँ पर volume क्या कर जाएगा increase कर जाएगा तो जब volume increase करेगा तो यह वाली जो graph यानि यह वाली जो curve होगी यह away from both axes move कर जाएगी clear है जी चले अब next graph की तरफ चलते हैं that is plotted between the pressure on y-axis and 1 over v on x-axis अब यहाँ पर एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि आपने यह बात पड़ी होई है पहले भी मैं आपको बता कर रहा हूं कि P is inversely proportional to 1 over sorry P is inversely proportional to v लेकिन इस बात को आप directly proportional की sense में किस तरह समझेंगे कि P यानि pressure volume के तो inversely proportional है लेकिन 1 over volume के directly proportional है यह वाली जो P है यानि यह वाली जो pressure है यह 1 over v के क्या है directly proportional है तो जब हम pressure को increase करेंगे तो जो 1 over v की value है यह भी क्या होगी increase होगी तो जब दोनों की दोनों values increase होगी और जब हम इनके दरम्यान graph को plot करेंगे तो वो एक straight line हमें मिलेगा और यहां पर भी कुछ ऐसा ही होगा कि हमने इनको दो temperatures पर draw किया है एक T1 है और T2 है again T2 is greater than T1 जो T2 है वो किसे बड़ा है T1 से यानि T1 कम temperature है और T2 ज्यादा temperature है मैं आपको पहले बता चुका कि चुके इन दोनों ने increase करना है और directly proportional है तो directly proportional का जो graph होता है वो हमेशा straight line होता है तो हमें इन दोनों का जो graph होगा वो हमें एक straight line मिलने को मिलेगा straight line देखने को मिलेगा उसके बाद अगर हम temperature को increase करेंगे यानि जब हम T2 की बात करेंगे तो फिर यह वाले जो straight line होगी यह towards the pressure axis यानि Y axis move कर जाएगी इसकी reason भी वही पहले वाली reason कि जब temperature increase होगा तो जो volume है वो भी increase कर जाएगा जिसकी वरा से यह जो हमारे पास line है straight line that will be move toward pressure axis डन है चलेजे अब next युमारे पास last graph graph है that is between pressure on x-axis and the product PV on y-axis यहां पर समझने वाली बात यह है कि pressure जो है वो हमने x-axis पर लिया है लेकिन जो PV इन दोनों का pressure का और volume का जो product है इसको हमने y-axis पर लिया है अब इसको हम किस तरह से समझेंगे अब इस term के अंदर हमें इस term के अंदर दो चीज़ें दिखाई दे रही है एक P है और एक V है अब अगर तो इस में से मैं आपको पहले बता चुका pressure को increase करेंगे pressure को increase करेंगे तो जो volume होगा वो क्या होगा decrease होगा क्यों क्योंकि यह दोनों एक constant की equal है इन्होंने तो constant ही रहना है तो जब जितना pressure increase होगा उतना ही volume decrease होगा तो फिर जो हमारे पास graph में line आएगी that will be a straight line parallel to the x-axis जो के हमें x-axis के parallel में दिखाई देगी क्योंकि pressure तो change कर रहा है pressure तो हम increase कर रहे हैं बार बार लेकिन जो product इन दोनों का pressure का और volume का जो product है यह change नहीं हो रहा जब यह change नहीं हो रहा तो फिर हमें इस line में कोई भी variation दिखाई नहीं देगी बलके यह line हमें एक straight line दिखाई देगी और बिलकुल पिछले दो graphs की तरह यहाँ पर भी हम दो temperatures पर इनको draw कर रहे हैं that is T1 and T2 and T2 is greater than T1 यानि T2 हमने ज्यादा temperature लिया है और T1 कम temperature है और यहाँ पर जो line होगी that will be यहाँ पर जो line होगी वो high pressure पर away from the x-axis move कर जाएगी यानि वो होगी तो parallel to x-axis ही होगी लेकिन वो इससे दरह away कर जाएगी और इसकी reason भी वो ही है कि जो volume है वो increase कर जाएगा कब जब temperature हम increase करेंगे उसके बाद हम कुछ terms को discuss कर लेते हैं जो मेरा खर मुझे यहीं पर discuss कर लेने चाहिए थे जब हमने पहला graph discuss कर ले था लेकिन फिर भी मैं आपको बताता चलूं कि ISO term क्या होती है आइसो बार क्या होती है आइसो कर्व क्या होती है पहले मैं इसको definition आपको बताता चलों फिर हम इससे related कुछ concepts को भी clear करेंगे अब definition क्या है इसकी curve और line वो वाली curve या फिर वो वाली straight line या वो वाली line जो के हमें बनती हुए दिखाई देगी कब जब temperature constant होगा यानि जब temperature constant होगा उस time पर जब जो हमें curve मिलेगी या फिर line मिलेगी उसको हम ISO therm कहेंगे अब आपने मुझे इस चीज का answer करना है कि ये वाली ISO therm है जिसर बिल्कुल है आपने कहा curve एक temperature पर जो के pressure और volume के दर्मयान होती है उसको हम ISO therm का नाम देते हैं क्या ये वाली जो line है ये ISO therm है जी सर बिल्कुल है ये भी ISO therm है अब आप सोचेंगे के सर हमने तो book में यही पढ़ा यही सिर्फ ये वाली जो line है या curve है that is ISO therm तो फिर याद रखेगा ये भी ISO therm है और ये भी ISO therm है अब ऐसा क्यों है क्योंकि मैंने कहा वाली curve या फिर वाली line जो के constant temperature पर draw किया रहता है तो देखेगा यहाँ पर temperature constant नहीं था constant था क्या यहाँ पर temperature constant नहीं था यहाँ पर भी constant था और यहाँ पर temperature भी constant था तो तीनों जगा पर temperature constant था तो इस वज़ा से जो हमें एक curve मिलेगी या फिर line मिलेगी उसको हम ISO therm का न और यहां पर इस चीज को इस चीज का मतलब सेम और थर्म का मतलब temperature होता था इसी तरह से ISO का मतलब सेम होता है और बार का मतलब होता है प्रेशर तो वह वाली कर्व या फिर वह वाली लाइन जो के constant pressure पर हमें हासिल होती है उसको हम ISO बार का नाम देते हैं और इसको आप मजीद इसके नेक्स्ट इस चाल्स उसमें आप देखेंगे के वहां पर pressure को constant रख दिया रहता है और temperature और volume के दर्मयान variations हो रही होती है तो वहां पर चुंके pressure constant होता है तो वहां पर जो हमें लाइन मिलेगी उसको हम ISO बार का नाम देंगे और यह वह वाली लाइन है या फिर वह वाली कर्व है एक दफा रिवाइस करता चलों के हमने बार को डिसकर्स किया फिर उसकी mathematical expression को डिसकर्स किया उसको एक्सपरिमेंटली प्रूफ किया हमने और फिर देन graphical explanation उसकी देखी और कुछ terms को डिसकर्स किया थो थैंक यू सो मच अलाहाफिज